हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक ऐसी सब्ज़ी बनाना बताएँगे जिसमें विटामिन सी सबसे ज़्यादा होता है। विटामिन सी हमारी इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा होता है तो अगर इस सब्ज़ी को हम रोज़ बना के खाएँगे तो हमें विटामिन सी की कमी कभी भी नहीं होगी। तो इसके लिए हमें चाहिए शुद्ध आंवले। आंवले आप छोटे, बड़े कैसे भी ले सकते हैं। तो आंवलों में विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है। आंवले का मुरब्बा भी बना सकते हैं, हम आंवले का अचार भी बना के खा सकते हैं, आंवले के लड्डू भी बना के खा सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको आंवले की सब्ज़ी बनाना बताऊँगी। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए सबसे पहले जो आंवले हैं उनको हम धो के कुकर में डाल के पानी में और एक सीटी आने तक बॉईल कर लेंगे। जब तक हमारे कुकर की सीटी आती है तब तक हम हमारे मसाले तैयार कर लेते हैं। मसालों में सबसे पहले हमें चाहिए गुड़। गुड़ को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। इसको आप क्रश भी कर सकते हैं और काट भी सकते हैं। इसके लिए मुझे लाल मिर्च चाहिए होंगी। लाल मिर्च सूखी वाली लाल मिर्च चाहिए, छोटी बड़ी कैसी भी आप ले सकते हैं। और हमारे किचन के नॉर्मल मसाले और छोंक के मसाले। छोंक के मसाले में हमें ध्यान ये रखना है कि कलौंजी और मेथी हमें ज़रूर लेनी है। इससे इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। जीरा तो हम लेंगे ही लेंगे, साथ में हम कलौंजी और मेथी भी लेंगे। तो ये हमारी छोटी मोटी सामान है जो हमें इस किचन में हमेशा मिल जाता है, तो हम इससे सब्ज़ी बनाएँगे। इसमें हमें प्याज और लहसुन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन उसके टे, उससे टेस्ट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। गुड़ को हम डालेंगे। अब हमने कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें तेल चढ़ा दिया है। मेरी कुकर की सीटी आ चुकी है तो मैंने उसको बंद करके ठंडा होने के लिए रख दिया है। जब तक आंवले ठंडे होंगे तब तक हम छेंक छोंक तैयार कर लेंगे। ये देखिए आंवलों की मैंने बीज निकाल के अच्छे से इनके पीसेस कर लिए हैं। आंवले के उबालने के बाद में इसके पीसेस बहुत ही आसानी से हो जाते हैं। अब अगर हाथ से थोड़ा सा भी प्रेस करेंगे तो ये सारे कलियाँ अलग अलग हो जाएँगी और बीज निकल जाएँगे। पर हमें इसका बिल्कुल चूरा नहीं बनाना है, इसकी सिर्फ एक सीटी और फिर भाप निकाल के खोल लेना है। अगर हम ज़्यादा इसको कर लेंगे तो इसके रेशे रेशे से अलग हो जाएँगे और वो टेस्ट में भी बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे, क्योंकि वो अचार भी नहीं बनेगा, सब्जी भी नहीं बनेगी, वो हलवे जैसा बन जाएगा खट्टा मीठा। तो मैं तेल को चेक कर रही हूँ कि ये पका है या नहीं पका है। सरसों का तेल है, इसका टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होता है तो इसको पकने में भी टाइम लगता है। अगर आप इसके कच्चे में छोंक डाल देंगे तो इसकी कच्चेपन की जो खुशबू है वो पूरी सब्जी में रहेगी। तो आप सरसों के तेल में हमेशा ये ध्यान रखें कि तेल को अच्छे से पहले उबलने दें, बॉयल आने दें उसका, फिर उसमें छोंक वाला सामान डालें। इसको थोड़ा सा टाइम और लगेगा छोंक डालने के लिए। इतने आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये देखिए गर्म हो गया है। अब मैंने इसमें लाल मिर्च डाल दी है। लाल मिर्च मैंने पहले इसलिए डाली है ताकि तेल में सबसे पहले इसी की खुशबू आ जाए। अब इसमें जीरा डाल देंगे, मेथी डाल देंगे और कलौंजी डाल देंगे।
कलौंजी प्याज के बीज ही होते हैं। ये हर पंसारी की शॉप पे मिल जाएँगे आपको आज आसानी से। और हम कैरी की सब्ज़ी में डालते भी हैं सभी इनको। ये सब्ज़ी भी बिल्कुल कैरी की तरह ही बनेगी, खट्टी मीठी, और बच्चे बड़ा चाव से खाते हैं इसको, वरना आंवला खाने में बच्चे बहुत नाटक करते हैं। तो ये देखें, छोंक मेरा तैयार हो गया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे, हल्दी, नमक, मिर्च और धनिया। सारे हमारे किचन के नॉर्मल मसाले ही डालने हैं, एक्स्ट्रा हमने कुछ भी नहीं डाला है इसमें। मसाले तेल में ही डालने हैं तो हमें गैस को बिल्कुल सिम पे रखना होगा, वरना हमारे मसाले सारे जल जाएँगे। अब इसमें मैं आंवले डाल दूँगी और आंवलों के साथ मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि जो मसाला है वो आंवलों में चिपक जाए। और अब हम इसके साथ ही गुड़ भी डाल देंगे। गुड़ हम साथ साथ इसलिए डाल रहे हैं ताकि जब आंवले पकें तो उसके अंदर गुड़ का जो मीठा पानी है वो भी अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। इसमें पानी हमें अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है, हमारा जो गुड़ है उसी का पानी हो जाएगा। तो ये मसाला मिलाने के बाद में मैं इसमें गुड़ डाल दूँगी जो हमने छोटा-छोटा क्रश किया था। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप गुड़ ज़्यादा भी डाल सकते हैं। गुड़ नहीं हो तो आप चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन गुड़ से थोड़ा चिपचिपापन और अच्छा टेस्ट आता है, हेल्दी भी रहता है गुड़ चीनी से ज़्यादा। ये देखिए, अब हम इसको देख रहे हैं, मोस्टली गुड़ पिघल गया है, लेकिन जो बड़े पीसेज हैं वो अभी नहीं पिघले हैं। तो हम इसको एक बार और ढक के अच्छे से पकाएंगे। दो मिनट में ये हमारी पक के तैयार हो जाएगी, क्योंकि हमने इनको पहले से उबाल रखा है और आंवलों को पकने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। ये देखिए, ये बिल्कुल से तैयार हो गई है पक के। चटनी हमारी खट्टी मीठी, इसको हम गर्मा गर्म पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, रोटी के साथ सर्व करके खा सकते हैं। आई होप आपको ये मेरी सब्ज़ी ज़रूर पसंद आई होगी। आप इसे घर में ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना कि आपको कैसी लगी। ओके फ्रेंड्स, तब तक आप हेल्दी रहिए, खाते रहिए, स्वस्थ रहिए। Okay, bye.